दीपावली की रात कर लीजिए यह छोटा सा उपाय, पैसों की किल्लत बिल्कुल नहीं होगी और पैसे की किल्लत हो जाएगी आपसे दूर। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। हिंदू धर्म में दीपावली का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है और इस दिन देवी लक्ष्मी और कुबेर की पूजा का विधान है। लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए जो लोग उनकी पूजा को मन से करते हैं उन्हें कई तरह के उपाय भी वो जरूर करते हैं, जिससे कि उन्हें मां का आशीर्वाद मिल सके और उनके जीवन में पैसों की तंगी कभी ना आए और घर में स्थिर लक्ष्मी विराजे। इस बार दीपावली 24 अक्टूबर को मनाई जाएगी। मान्यता के अनुसार दिवाली जो है, जिसे दीपावली बोलते हैं, उस दिन किए गए कुछ उपायों से मां लक्ष्मी प्रसन्न हो सकती हैं और आशीर्वाद हमेशा घर के सदस्यों पर बना रहेगा। आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ छोटे छोटे उपायों के बारे में। दीपावली के दिन किसी युवा सुहागन स्त्री को घर पर भोजन मिठाई खिलाएं और लाल वस्त्र जरूर भेंट करें। दीपावली के दिन लक्ष्मी जी को चने की कच्ची दाल चढ़ाएं और बाद में पीपल के पेड़ में चढ़ा दें। आर्थिक तंगी से छुटकारा पाने के लिए दीपावली के दिन चांदी तथा तांबा या स्टील के बर्तन में पानी भरकर घर के ईशान कोण में रख दें। पानी का बर्तन रखते समय इस बात का ध्यान रखें कि घर की तिजोरी का मुंह उत्तर दिशा में हो और तिजोरी रखें तो पैसे गहने लाल या पीले कपड़े में बांध के रखें। माना जाता है कि इस तरह के टोटके से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और जीवन में धन संबंधित सभी परेशानियां जल्द खत्म हो जाती हैं। दीपावली के दिन रोटी बनाएं और रोटी के चार बराबर टुकड़े कर लें। इनमें से पहला भाग गाय को खिलाएं, दूसरा भाग काले कुत्ते को खिलाएं, तीसरा भाग कौवे को खिलाएं और आखिरी भाग घर के पास किसी चौराहे पर रख दें। इस उपाय से आपको आर्थिक कष्टों से छुटकारा मिलेगा और बिगड़े काम बनने लगेंगे। धन आगमन के योग बनाने के लिए दीपावली की रात को लक्ष्मी पूजन के साथ साथ काली हल्दी की भी पूजा करें और फिर काली हल्दी को अपने घर ऑफिस की तिजोरी में रख दें। इस उपाय से घर में धनलाभ की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। कार्तिक महीने की अमावस्या को दीपावली पर्व मनाया जाता है। दीपावली भारत के सभी प्रमुख त्योहारों में से एक है। इस दिन शुभ मुहूर्त में सही विधि विधान से लक्ष्मी पूजन किया जाता है और मां लक्ष्मी से धन संपदा का आशीर्वाद लिया जाता है। और लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के उपाय भी किए जाते हैं जो बहुत ही कारगर साबित होते हैं। तो लक्ष्मी की कृपा के लिए निश्चित रूप से इस दिन मंत्र भी पढ़ें, मंत्र का जप भी करें। यह मंत्र आप सभी को मां लक्ष्मी का बहुत प्रिय मंत्र है, आप सभी को समर्पित है। अरुण कमल संस्था तद्रजः पुंजवर्णां करधुगल धृतेष्ठा भीत युग्मांबुजा च मणिमय मुकुलाढ्या लंकृता कल्पजालैर् शभवतु भुवन माता संततम श्रेयसयैनः। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए।